निर्वेंद्र मिश्रा की हत्या के मामले में Lakhimpur खीरी पहुंचे हैं आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh. आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh खीरी पहुंचे हुए हैं। पोस्टमार्टम हाउस को Sanjay Singh ने घेर लिया है। आरोपी सीओ पर एफआईआर के लिए Sanjay Singh अड़ गए हैं। हत्याकांड में सीओ शामिल है, ये Sanjay Singh ने कहा है। और मृतक विधायक के बेटे की अगर आप बात सुनेंगे तो वो भी चीख चीख कर यही कह रहा है Bharat Samachar में। पुलिस संरक्षण में मुन्ना भैया की हत्या हुई है, यह कहना है आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh का। हत्या की एफआईआर लिखी जाए, परिवार को एक करोड़ का मुआवजा मिले, आरोपी सीओ को तत्काल गिरफ्तार किया जाए। आप पार्टी ने आंदोलन का ऐलान किया है uttarpradesh में। और जिस तरह से एक के बाद एक वारदात हो रही है और उसमें पुलिस का जो इन्वॉल्वमेंट है, उससे स्वाभाविक है विपक्ष सवाल उठाएगा। और यही वजह है कि अखिलेश यादव जो समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो हैं और uttarpradesh को पांच साल तक उन्होंने चलाया है, उन्होंने भी सवाल दागे हैं, उन्होंने भी सवाल उठाए हैं। पुलिस की उपस्थिति में आज दिन दहाड़े Lakhimpur खीरी में तीन बार के विधायक रहे निर्वेंद्र मिश्रा की हत्या कर दी गई। लेकिन आप हैरान रह जाएंगे कि पुलिस ये बताने में लोगों को लगी थी कि उनकी हत्या नहीं हुई है, उनको हार्ट अटैक हुआ है। चार बार की मुख्यमंत्री मायावती ने भी इस पर ट्वीट किया है। यूपी Lakhimpur खीरी के पूर्व विधायक की हत्या करना निंदनीय है, चिंताजनक है। सरकार दोषियों के खिलाफ ऐसी सख्त कार्रवाई करे। ये दो पूर्व मुख्यमंत्रियों का सवाल है सरकार से। तीन बार के विधायक रहे निर्वेंद्र कुमार मिश्रा जी की हत्या Lakhimpur खीरी में हत्या कर दी गई। ये सवाल है जितिन प्रसाद का, पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे, उन्होंने ये सवाल पूछा है ट्वीट के जरिए। सवाल स्वाभाविक है, अब पूछे जाएंगे। जिस तरह से एक के बाद एक कत्ल हो रहे हैं विधायक के और पुलिस का जो इन्वॉल्वमेंट है, इसके पहले आपने देखा एक खबर में पुलिस छह पुलिसकर्मियों पर धारा 302 के तहत मुकदमा लिखा गया। Sanjay Singh चौहान Bharat Samachar के संवाददाता हैं, रिपोर्टर हैं, लाइव जुड़े हुए हैं। संजय, विपक्ष अब एकजुट हो गया है और वो सीधे सरकार से सवाल पूछ रहा है। सिर्फ एक विधायक का मामला नहीं, अगर आप Lakhimpur खीरी का ही आप हिस्ट्री उठा लेंगे, पिछले पंद्रह दिन में पंद्रह कत्ल हुआ है और उसके बाद एक विधायक का कत्ल हो जाता है और पुलिस ये बता रही है कि हार्ट अटैक की वजह से मौत हुई है। अब वो पुलिस है या डॉक्टर है?
बिल्कुल राहुल जी, जिस तरीके से Lakhimpur में घटना हुई, ये बड़ी घटना है अपने आप में। कोई आम आदमी।
नहीं बल्कि तीन बार के जो विधायक रहे, पूर्व विधायक नृपेंद्र मिश्रा की हत्या होना और पुलिस की थ्योरी एक बार फिर से अपनी कहानी, अपनी स्क्रिप्ट गढ़ देना और उसके बाद उस पूरे मामले को इस तरीके से दबाने का प्रयास करना, जैसे एक गरीब जो दबे कुचले लोगों को जिस तरीके से पुलिस टहला देती है, तो अपने आप में जो इन्होंने थ्योरी गढ़ी वो बेहद बेहद ही शर्मनाक है ये पुलिस के लिए।
टहला तो पाएगी नहीं संजय, टहला तो पाएगी नहीं।
हालांकि उसके बाद सियासत तेज हो गई है, क्योंकि बिकरू हत्याकांड, बिकरू कांड के बाद से जिस तरीके से तमाम घटनाओं में
संजय, मैं एक चीज आपसे यह भी जानना चाह रहा हूं कि अगर पुलिस टहलाना चाहेगी तो टहला नहीं पाएगी। इस वक्त मीडिया देखती है, सब कुछ देखा जाता है। मृतक का बेटा, पूर्व विधायक का बेटा यह कह रहा है कि सीओ ने उस पर हमला किया है, मारा है, दबाव बनाया है। जो ये पुलिस पर आरोप लग रहे हैं भूमाफियाओं के अलावा, वो बहुत बड़ा सवाल है। इस पर कोई अभी तक कोई आधिकारिक कमेंट आया है सरकार की तरफ से? क्योंकि पुलिस का इसमें लगातार हाथ है। कोई डीजीपी का बयान आया है? इसके पहले भी आपने संजय देखा कि छह पुलिस कर्मियों पर धारा 302 के तहत एफआईआर लिखी गई और फिर एक सीओ का इन्वॉल्वमेंट इस तरह की वारदात में।
बिल्कुल अपने आप में ये बड़ी घटना है और जिस तरीके से परिवार जो है आरोप लगा रहा है कि पुलिस की संरक्षण पे ये पूरी जो है कार्रवाई हुई, ये जो घटना हुई है ये पूरी घटना उस पर हुई है। हालांकि अभी तक सीओ को बताया जा रहा है कि सस्पेंड कर दिया गया है और उसे जो है मुख्यालय अटैच किया गया है और बाकी जो सक्षम अधिकारी हैं वो वहां पर पहुंच करके और कार्रवाई तेज किए जाने का दावा जरूर किया जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि पुलिस जब घटना हो जाती है उस घटना के बाद क्यों जो है एक्शन पे आती है? अगर यही पुलिस पहले एक्टिव होती तो पूर्व विधायक नृपेंद्र मिश्रा को बचाया जा सकता था। जो मिलीभगत खुलकर के सामने आ रही है, जो परिवार आरोप लगा रहा है, उन आरोपों पर पहले ही एक्शन अगर सक्षम अधिकारियों ने लिया होता तो शायद इस घटना को भी रोका जा सकता था। तो पुलिस की लगातार जो मिलीभगत, जितनी भी बड़ी घटना, चाहे बिकरू कांड हो, कानपुर का अपहरण कांड हो, गोरखपुर का अपहरण कांड और हत्या हो, इन तमाम मामलों में पुलिस की मिलीभगत लगातार निकल करके सामने आई है। चंद रुपयों की लालच में लोगों की जान के साथ का जो खिलवाड़ करने का एक नया धंधा पुलिस का शुरू हुआ है, उस पर सियासत तेज हो गई है।
संजय, एक बहुत बड़ा अपडेट है जो पुलिस ये कह रही है कि पूर्व विधायक की मौत जो है वो हार्ट अटैक की वजह से हुई है। भारत समाचार सुबह से इस बात को पूरे uttarpradesh के सामने रख रहा था। पोस्टमार्टम के बाद क्लियर हो गया है संजय, दो लोगों के खिलाफ हत्या का केस दर्ज हुआ है। दो लोगों के खिलाफ हत्या का केस दर्ज हुआ है और सीओ कुलदीप कुकरेती को हटा दिया गया है। स्वाभाविक है बेटे ने सवाल उठाया, पूर्व विधायक के बेटे ने सवाल उठाया कि सीओ ने उन्हीं पर हमला किया और दबंगों को छुड़ा कर ले गए, उन्हें हटा दिया गया है। आईजी लखनऊ रेंज लक्ष्मी सिंह मौके पर मौजूद हैं, लेकिन सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि सीओ की विभागीय जांच कराई जाएगी, यानी इनके खिलाफ किसी तरह की एफआईआर नहीं हुई है, इनके खिलाफ सिर्फ विभागीय जांच कराई जाएगी, कुछ दिन तक हटाए जाएंगे और फिर उसके बाद इनकी नौकरी बहाल हो जाएगी। देखिए अभी भी नौकरी पे हैं, सीओ को मुख्यालय से अटैच कर लिया गया है, आईजी ने यह जानकारी दी है, यानी ड्यूटी प्रॉपर है। और इनके ऊपर आरोप यह है, मृतक विधायक का बे, बेटे का यह कहना है कि इन्होंने अपराधियों का साथ दिया और सीओ ने पीड़ितों पर डंडे बरसाए हैं, उनको सीओ मुख्यालय में अटैच कर लिया गया है। फिर आपने सस्पेंड किस बात का किया है, वहां से हटाया क्यों है आपने? जब आपको इन सीओ महोदय को मुख्यालय से अटैच ही करना था तो वहां से हटाया क्यों? ये लापरवाही, ये इतनी लीपा पोती संजय क्यों हो रही है पुलिस के द्वारा?
देखिए, पुलिस का अपना जो तंत्र है वो कहीं ना कहीं अपने जब आधिकारिक लेवल की बात आती है तो उसे बचाने का पूरा पर्दे के पीछे से प्रयास किया जाता है। सीओ पर सीधे तौर पर जो है निशाना है, आरोप है कि उसने जो तमाम अपराध जो आरोपी हैं उनको संरक्षण दिया, उनके संरक्षण के साथ साथ तब ये घटना को अंजाम हुआ। सीधा सीधा आरोप है और सीधे सीधे तौर पर वो तस्वीरें भी दिख रही हैं, लेकिन बचाने का कहीं ना कहीं पर प्रयास है। विभागीय जांच की जाएगी, विभागीय जांच में धीरे से उन्हें जो है बरी कर दिया जाएगा और एक बार फिर से वो पुनः अपनी नौकरी पर संचालित हो जाएंगे। इस तरीके की घटनाएं लगातार ऐसी कार्रवाई होनी चाहिए जो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर डर बने, जहन में डर बने और दोबारा कभी ऐसी घटनाएं का पुनरावृत्ति ना हो, ऐसा जो है कहीं ना कहीं टारगेट दिख, दिखना चाहिए विभाग का। लेकिन विभाग बचाने का प्रयास सीधे सीधे तौर पर आरोप है।
संजय, जिस तरह से मृतक विधायक का बेटा चीख चीख कर पूरे uttarpradesh के सामने यह कह रहा है कि सीओ उनके परिवार पर हमला करते हैं, अपराधियों की मदद करते हैं और अपराधियों को छुड़ाकर वहां से लेकर जाते हैं, वहां से हटाकर लेकर जाते हैं, ये चीख चीख कर वो बता रहा है। उस पुलिस को हटा, उस सीओ को हटा दिया गया, यानी प्रथम दृष्टया इन लोगों ने मान लिया है, लेकिन एफआईआर उनके खिलाफ नहीं लिखी जाती है। यानी आप पुलिस के हैं तो आप, आपको वेटेज मिलेगा, छूट मिलेगी।
बिल्कुल, जबकि सीधे तौर पर और कोई आम आदमी का, का जो है कानून सबके लिए बराबर पर है, लेकिन जो व्यक्ति विधानसभा में तीन तीन बार अपने क्षेत्र की, अपने जिले की आवाज बन के रहा हो, राजनीतिक परिवार है, खुद पूर्व विधायक रहे हैं, और उस व्यक्ति की हत्या होने के बावजूद पुलिस का इस तरीके का घटनाक्रम, थ्योरी किस तरीके से बदली कि हार्ट अटैक आया है, हालांकि वो पीएम रिपोर्ट के बाद जिस तरीके से खुलासा हुआ, ये पुलिस पुलिस की कहीं ना कहीं जो मिलीभगत पहले से थी, जिस तरीके से थ्योरी बनाई गई थी वो साफ जो है हार दिख रही है, किस तरीके से उनका झूठ जो है क्लियर हुआ कि किस तरीके से पुलिस झूठ बोल रही थी। अब उसके बावजूद जब सीधे आरोप लग, लग रहे हैं, परिवार सीधे आरोप लगा रहा है, तो अभी तक कार्रवाई के नाम पर केवल वहां से हटाया गया है और मुख्यालय अटैच किया गया है। विभागीय जांच एक सीधी सीधी जांच होती है कि कार्रवाई की जाएगी, लेकिन कब कार्रवाई होगी, क्या कार्रवाई होगी, शायद बहुत कम देखने को मिलता है।
एक तो संजय संजय आप रोज खबर को देख रहे होंगे और मैं रोज खबर को पढ़ रहा हूंगा। एक तो टाइम पर पुलिस आती नहीं है और जब आती है तो जो पीड़ित कहता है उसकी बात सुनती नहीं है। अपने आप से उन्हें दिव्य ज्ञान होता है। वो बताते हैं कि हार्ट अटैक से मौत हो जाती है। पोस्टमार्टम में ये सामने आता है, खुल कर आता है कि उनकी हत्या हुई है, दो लोगों के खिलाफ हत्या का एफआईआर दर्ज किया गया है। तुरंत आनन फानन में माहौल बिगड़े ना प्रदेश का, इसलिए सीओ को सस्पेंड कर दिया जाता है और उनको मुख्यालय अटैच किया जाता है। ये वही पुलिस है ना जो 60 साल के बुजुर्ग अपराधी जो हिस्ट्री सीटर हैं वो पेड़ लेकर आते हैं और कहते हैं सरेंडर कर रहे हैं। ये हमारे सामने सरेंडर कर रहे हैं, यानी अपनी बाबाई भी लूटते हैं। और दूसरी तरफ तस्वीर आपके सामने है Lakhimpur खीरी में संजय, रायबरेली की घटना भी आपसे छुपी नहीं है। टॉर्चर में, कस्टडी में एक युवक की हत्या हो जाती है। ये सब क्या हो रहा है uttarpradesh में? एक अपडेट है संजय, मैं आपसे जानना चाहता हूं।
नहीं था,
अभी खबर ये आ रही कि उन्हें सस्पेंड नहीं किया गया है। मृतक विधायक का बेटा जो चीख चीख कर कह रहा है कि सीओ उसमें इन्वॉल्व है, उन्हें सस्पेंड नहीं किया गया है। उन भाई साहब को मुख्यालय अटैच कर दिया गया है। इतनी मेहरबानी क्यों?
बिल्कुल सही बात है, जबकि उस पर कार्रवाई होनी चाहिए थी, जब सीधे तौर पे आरोप लग रहे हैं और आरोप तो प्रथम दृष्टया कम से कम जो अपडेट मिला राहुल हट, हटाने का की बजाय सस्पेंड नहीं किया गया, केवल हटाया गया है। तो ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि किस तरीके से इतनी बड़ी घटना होने के बावजूद पुलिसिया रंग उस सीओ को बचाने का पूरा पूरा जो है कुचक रचने में जुटी हुई है। कार्रवाई के नाम पर केवल पुलिस में मुख्यालय अटैच किया जा रहा है और उसके बाद विभागीय जांच चलेगी। विभागीय जांच कब तक चलेगी ये अभी किसी प्रकार का कोई नहीं जवाब दिया गया कि कब तक कार्रवाई की जाएगी। हालांकि अब राजनीतिक
संजय आप जुड़े रहिएगा, चलते हैं ग्राउंड रिपोर्ट पूछते हैं। शारिक खान ने इस पूरी खबर को आज कवर किया और सुबह से पूरे प्रदेश के सामने सच दिखाया, बताया कि हुआ क्या है। जो पुलिस हार्ट अटैक बता रही थी, संजय सबके सामने शारिक सच बता रहे थे। शारिक, अभी का क्या अपडेट है? अभी खबर यह है कि सीओ को मुख्यालय अटैच कर दिया गया है और जो पुलिस कह रही थी कि हार्ट अटैक की वजह से मौत हुई है, अब वो बता रही है दो लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया है। ये इतना परिवर्तन कैसे हो गया?
देखिए, जैसा कि अक्सर हम लोग देखते हैं कि पुलिस की पहली कोशिश यही होती है कि मामले को हल्का किया जाए। उसको इस बात से कतई जो है लेना देना नहीं होता कि पीड़ित परिवार को न्याय मिले।
हम्म
हम लोग अक्सर ऐसी घटनाएं देखते रहते हैं, ठीक वैसा ही यहाँ पर भी हुआ।
हम्म। अच्छा, ये इनकी रवायत है, ये ये uttarpradesh पुलिस की रवायत है जो आप कह रहे हैं कि मामले को पहले हल्का करें।
देखिए, अक्सर बिल्कुल बिल्कुल पहली कोशिश यही होती है कि हल्का किया जाए और उसके बाद जो है अगर कोई बात तूल पकड़ती है या कुछ लोग तो मांग पर अड़ते हैं तो फिर जो है उस, उस, उस दिशा में काम किया जाए ताकि जो है लोग संतुष्ट हो सके।
अच्छा, हाँ जारी करें। हम्म
यहाँ पर भी ऐसा ही देखने को मिला। पहले लोग जिस तरह से जो है मांग कर रहे थे कि हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए, पुलिस ने नहीं किया। काफी लोग अड़े रहे, शव को नहीं ले जाने दिया गया पोस्टमार्टम के लिए। उसके बाद पुलिस को पीछे बैकफुट पे आना पड़ा और आखिरकार जो दो लोग थे वहां पर, दोनों लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। इसके अलावा परिवार की ये भी मांग की थी कि जो सीओ है उनकी भूमिका पूरी तरीके से संदिग्ध है मामले में। हालांकि पुलिस के अफसर इस बात को भी जो है नकार रहे थे कि उनका रोल इतना ज्यादा नहीं है जिससे पूरा ये मामला तूल पकड़ा है। लेकिन जो अभी
ये बेटा तो चीख चीख के कह रहा है कि लाठी से मारा है सीओ ने, सीओ कुकरेती।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल देखिए, अभी मेरी बिल्कुल जो उनके पूर्व विधायक निर्वेंद्र मुन्ना के बेटे हैं संजीव, उनसे मेरी अभी भी मुलाकात हुई, वो भी अभी भी जो है को लेकर गमजदा है घर में हुआ।
बेटा चीख चीख कर कह रहा है।
तो कहना है उनके पिता शेर जैसे थे और शेर के
उसने अपने पिता को खोया है, झूठ तो नहीं बोलेगा शारिक, वो डंके की चोट पे पूरे uttarpradesh के सामने ये कह रहा है। और एक बात और, आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh पोर्ट पोस्टमार्टम हाउस पहुंचे हुए हैं।
हाँ बिल्कुल, देखिए जो आम आदमी पार्टी के सांसद हैं Sanjay Singh, वो लखनऊ से पहुंच के यहाँ Lakhimpur आ चुके हैं और यहाँ पर पोस्टमार्टम हाउस पर जो पीड़ित परिवार है उनके बेटे हैं संजीव और भी लोग जो साथ में बॉडी के साथ वो आए हुए हैं, उनसे मुलाकात की है, पीड़ित परिवार से मुलाकात की है और ये भरोसा उनको दिलाया है कि कभी भी उनको किसी बात की जरूरत हो तो वो हर समय उनके लिए उपलब्ध है और कहीं भी चलने के लिए तैयार है।
हम्म
साथ ही उनकी Sanjay Singh की ये भी मांग है कि जो पीड़ित परिवार है उसको एक करोड़ रुपए का मुआवजा दिया जाए। इसके अलावा जो इसमें जो भूमिका संदिग्ध रही है पुलिस की, सीओ की भूमिका संदिग्ध रही है कुलदीप कुकरेती की, उनके खिलाफ जो मुख्यालय से संबंधीकरण किया गया है उसको ना करके बल्कि एक कठोर कार्रवाई की जानी चाहिए ताकि नजीर पेश हो पुलिस की भूमिका जिस तरह से पूरे केस में हम लोग को देखने के मिली थी।
हम्म
जो ऐसा संपूर्णानगर है उनको भी बंधक बनाया गया था। तो कुल मिलाकर जिस तरह से पूरा माहौल देखने को मिला है आज यहाँ पर, और Sanjay Singh भी यहाँ पहुंचे हैं, पीड़ित परिवार से मांग की है। जी राहुल,
कब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ जाएगी, क्या उम्मीद?
देखिए पोस्टमार्टम की प्रक्रिया थोड़ी देर में शुरू होगी यहाँ से और उसके एक से डेढ़ घंटे के बीच में ये पूरी रिपोर्ट आने का अंदाजा है और उम्मीद यही जताई जा रही है कि कुछ ही घंटे के बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट सबके सामने होगी। राहुल।
चलिए, बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए शारिक खान और Sanjay Singh चौहान, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए। यानी पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी नहीं आई है, जैसा कि हमारे संवाददाता शारिक खान ने इस बात को भी क्लियर किया है, अपडेट किया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार है। हालांकि जो Lakhimpur खीरी पुलिस ये कह रही थी कि इसमें, इस मामले में हार्ट अटैक की वजह से पूर्व विधायक की मौत हुई है, उसी Lakhimpur खीरी पुलिस ने बाद में अपनी थ्योरी बदली और दो लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया है। और अब आपको झांसी लिए चलेंगे, चूंकि यहां हैंडपंप से पानी।